हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल पढ़ाई विद पीके में। तो दोस्तों, इस वीडियो में जैसा कि आप सभी को पता है कि हम ज्ञानसेतु सुबोध के विज्ञान भाग को पढ़ रहे हैं और आज वहीं पर हम अपनी चर्चा को आगे बढ़ाते हुए आज हम पेज नंबर 58 और पेज नंबर 59 के सभी प्रश्नों के उत्तर यहाँ पे जानेंगे। तो वीडियो को पूरा देखें, इसकी स्किप ना करें, क्योंकि वीडियो स्किप करेंगे तो आपके सवाल यहाँ पे छूट भी सकते हैं या फिर यह वीडियो आपको अच्छे से समझ में नहीं भी आ सकता है। तो चलिए बढ़ते हैं आगे। तो आप यहाँ देख सकते हैं कि यहाँ पे जो हमारा पहला सवाल दिया गया है वह कुछ इस प्रकार से है। सवाल है कि तो सबसे पहले मैं देखता हूँ कि अभ्यास कार्यपत्र या बारह है और आप उसका पहले पेज नंबर देख लीजिए, क्योंकि आप बोलेंगे सर अभी पेज नंबर है या नहीं है पहले दिखा दीजिए। तो पेज नंबर है आपका अड़तालीस सौ अंठावन है। तो चलिए इनके प्रश्नों को एक एक करके देखते हैं। तो इनके जो पहले प्रश्न दिए गए हैं वो आपको दिख रहा होगा कि रमा के पास एक सी एफ एल और एक बल्ब है, तो इन दोनों में से विद्युत बचत की दृष्टि से किसे चाहिए और क्यों। ठीक, तो बोला है कि रमा के पास एक सी एफ एल और एक विद्युत बल्ब है, तो उन दोनों में विद्युत बचत की दृष्टि से किसे उपयोग करना चाहिए और क्यों उपयोग करना चाहिए। देखिए सी एफ एल किसे कहते हैं, तो आपने अपने घर में देखा होगा कि आप एक इस प्रकार का एक वाइट बल्ब होता है जिसमें इस तरह से इस तरह से आपके निकले हुए होते हैं। यहाँ पे एक आपका होल्डर होता है ये वाइट बल्ब, और एक बल्ब तो वही है जो कि हम जो हम सबके घर में पहले भी जोता था, बहुत जगह से ये बल्ब बहुत कोई यूज नहीं कर रहा है। इस तरह का बल्ब है, यहाँ पे आपको फिलामेंट रहते हैं, इसमें इस तरह से तार जुड़े हुए रहते हैं। तो ये हुआ बल्ब। और इस तरह से जो जो रहता है वाइट रंग का, इस तरह से जो आपके वाइट कलर के जो रहते हैं वो आपके क्या होते हैं, वो आपके होते हैं सी एफ एल, और ये होते हैं हमारे बल्ब। ठीक है, तो बोला गया कि सी एफ एल और बल्ब में से किसका उपयोग करना चाहिए। देखिए जो सी एफ एल होते हैं वह कम पावर के होते हैं, वह कम विद्युत लेती है। सी एफ एल कम विद्युत लेती है, लेकिन जो हमारे बल्ब होते हैं वह अधिक विद्युत लेते हैं। तो यदि आपको विद्युत बचाने है तो किसका उपयोग कीजिएगा, सी एफ एल का, क्योंकि यह कम विद्युत लेंगे, और बल्ब का उपयोग नहीं कीजिएगा क्योंकि ये क्या करेंगे, ये ज़्यादा विद्युत आपका उपयोग करेंगे। इसलिए किसका उपयोग करेंगे, तो सी एफ एल का उपयोग करेंगे। क्यों? क्योंकि सी एफ एल की विद्युत क्षमता क्या होती है, कम होती है, जिससे विद्युत बचत होता है। चलिए आंसर लिखते हैं। क्या लिखेंगे कि सी एफ एल का उपयोग करेंगे। तो लिखेंगे कि किसका उपयोग करेंगे, सी एफ एल का उपयोग करेंगे। करेंगे क्योंकि यह कम विद्युत क्षमता की होती है, या कम विद्युत क्षमता की होती है जिससे कम विद्युत व्यय होगा, जिससे कम विद्युत खर्च होगा, K H A R C H खर्च होगा। ठीक है, तो यही आपको यहाँ पे आंसर लिखने थे। तो चलिए अब देखते हैं अगले सवाल को। अगला सवाल में जो दिया गया है वो आपकी स्क्रीन पे दिख रहा है। सवाल है, सलमान के घर में बिजली खपत को दर्शाने वाला एक ग्राफ दिया गया है। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आपको यहाँ पे एक आयत चित्र दिए गए हैं। इसके आधार पर निम्नलिखित प्रश्नों को हल कीजिए। तो इसके आधार पर नीचे जो हमें प्रश्न दिए गए हैं उन्हें हल करने हैं। तो चलिए देखते हैं पहला प्रश्न क्या है। तो पहला प्रश्न जो दिया गया वह इस प्रकार है कि सन 2011 में बिजली की खपत कितनी यूनिट थी? कि साल 2011 में बिजली की खपत कितनी यूनिट थी? देख सकते हैं कि यह जो ग्राफ है वो आपका 2011 का है। ठीक, तो अब देखिए 2011 में जो बिजली की खपत है जब इसे मिलाइएगा तो ये आपके यहाँ पे आके मिलते हैं। तो कितनी आपको दिख रही है कि बिजली की खपत 2011 में कितनी थी? तो जैसे कुछ वहाँ जाके मिल रही है, मतलब कि यह आपकी बिजली की खपत 2011 में 400 के लगभग थी। कितने से? 400 के लगभग बिजली खपत आपकी 2011 में थी, लेकिन 400 से अधिक है तो इसे हम ले लेते हैं कि 500 थी। कितनी? तो 500। ये 2011 में जो आपकी तो 500 है। अब उसका अगला देखते हैं, तो 500 यूनिट थी, तो लिख देते हैं 500 यूनिट। अगला सवाल दिया गया है 2011 से 2014 में बिजली की खपत में कितने यूनिट का अंतर आया, चलिए देख लेते हैं। 2014 में तो 500 है, दो हज़ार सॉरी दो हज़ार ग्यारह में तो 500 है, 2014 में देखते हैं कितनी है। तो जब 2014 में देखिएगा तो आपको पता चलेगा कि 2014 में कितनी है, तो 1200 है। तो कितनी होगी? 1200। तो देखिए 2014 में 1200 और 2011 में 500, कितना अंतर हुआ? तो 700 का। कितना का अंतर हुआ? 700 का अंतर हुआ। तो कितना आंसर में लिखेंगे? लिखेंगे 700। ठीक है, तो चलिए कितने हो जाएगी? 700 यूनिट, 700 यूनिट। अगला दिया गया है कि बिजली की खपत में प्रतिवर्ष होने वाली वृद्धि के क्या कारण हो सकते हैं? तीन से चार कारण लिखिए। देखिए आपको यहाँ पे दिख रहे हैं कि प्रतिवर्ष जो हो रही है बिजली की खपत में वृद्धि ही हो रही है। पहले इतना था, फिर बढ़ते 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 देखिए इस तरह से वृद्धि हो रही है। तो यही बोला गया कि बिजली की खपत में जो वृद्धि हो रही है वो क्यों हो रही है, उसके लिए आप तीन से चार कारण लिखिए, ठीक है। तो क्या कारण हो सकती है? पहला तो हो सकती है कि अधिक बल्ब का उपयोग हो किए जा रहे हों, या फिर अधिक क्षमता के बल्ब का उपयोग किया जा रहा हो, या बल्ब को अधिक समय तक चालू रखा जा रहा है। तो लिखेंगे बल्ब को अधिक समय तक चालू रखा जाता हो, पहला कारण हो गया। दूसरा क्या कारण लिखेंगे? अधिक क्षमता के बल्ब और अन्य यंत्रों का उपयोग। अगला आप क्या लिख सकते हैं कि अधिक संख्या में बल्ब और दूसरे यंत्रों का उपयोग, अधिक संख्या में के नहीं, अधिक संख्या में बल्ब और दूसरे दूसरे विद्युत यंत्रों का उपयोग। या फिर देख सकते हैं कि आधुनिक में बहुत प्रकार के यंत्र आ गए हैं, जैसे कि खाना बनाने के लिए हीटर आ गए हैं, माइक्रोवेव ओवन आ गए हैं, पानी गर्म करने के लिए गीजर हैं, इस तरह के बहुत से उपयोग हैं। तो आधुनिक विद्युत यंत्रों को लगाना भी हो सकता है कि आधुनिक विद्युत यंत्रों का प्रयोग करना, ठीक है। तो ये हो गए आपके यहाँ पे आंसर्स। आप इसे देख सकते हैं कि आपको इतने यहीं पे मैंने चार आंसर लिखा दिए, आपको यही चार आंसर वहाँ पे लिखने थे। तो इस तरह से आपका पेज नंबर 58 होता है यहाँ पे समाप्त, ठीक है। तो फिर पेज नंबर 59 पर बढ़ने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी तुरंत चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब बटन आपको वीडियो के नीचे लाल रंग में दिख रहा होगा। एवं साथ में वीडियो को लाइक जरूर करें। लाइक आप अंगूठे का निशान दबा के कर सकते हैं और इसे अपने दोस्तों को जरूर से जरूर शेयर करें। इस तरह के आपको शेयर बटन दिख रहे होंगे। तो चलिए बढ़ते हैं अपने अगले पेज पे, पेज नंबर 50 कितना 59 पर। ठीक है, तो चलिए इस पेज को बनाना शुरू करते हैं। तो इनमें जो पहले सवाल दिए गए हैं वो आपको है कि निम्नलिखित प्रश्नों के सही उत्तर के क्रमाक्षर को चुनकर कोष्ठक में लिखिए। पहला है, निम्नलिखित में से सरल रेखीय गति के उदाहरण हैं। देखिए झूला की गति, देखिए झूला कैसे होता है, इस तरह होता है, इधर आता है, इधर आता है, इस प्रकार की गति होती है। तो सरल रेखीय गति है क्या? बोलेगा सर नहीं, ये तो सरल रेखीय गति है क्या? नहीं है। ठीक, मतलब कि यह जो है आपके आंसर में यह नहीं होंगे। इसे थोड़ा बड़ा कर लेते हैं, चलिए ठीक है। अब ये तो हमारे आंसर नहीं होंगे। दूसरे, सूर्य के चारों पृथ्वी गति नहीं, ये कैसे गोल होती है, तो ये भी हमारे आंसर नहीं होंगे। तो क्या होंगे, मार्च पोस्ट करते हुए सैनिक, तो हमारा आंसर जो इसमें हो जाएगा ये कितना हो जाएगा, सौ नंबर। अगले जो सवाल दिए गए हैं वो आप देखिए, यहाँ पे सवाल है कि चाल का मूल मात्रक क्या है। तो देखिए चाल को हम लोग मानते हैं मीटर प्रति सेकंड में, मैं डायरेक्ट इसका आंसर आपको बता दिया, ये कितने हो जाएंगे, ये आपके हो जाएंगे सौ। ठीक, अगला जो आपको दिया गया है वो इस प्रकार है, आपको दिख रहा होगा, किसी वाहन द्वारा तय की गई दूरी मापने वाला उपकरण कौन सा होता है? क्या वह पथमापी होता है, चाल मापी होता है, धूपघड़ी होता है, या ब और स दोनों होते हैं? तो आखिर वह कौन सा यंत्र होता है जिससे कि ये मापा जाता है कि ये पथ मापी होते हैं, चाल मापी होते हैं, धूपघड़ी होते हैं, या बॉस होते क्या होते हैं, चाल मापी ही होते हैं। तो चाल मापी ही आपके चाल और साथ में जो तय की गई दूरी होती है दोनों को मापने का कार्य यही करते हैं। ठीक है, तो चाल व तय की गई दूरी को मापने का कार्य आपका चाल मापी ही करते हैं। और धूप घड़ी इसका आंसर नहीं है, तो ये हो जाएगा आपका ब नंबर। तो ठीक है, तो क्या बताए ग नंबर का आंसर। तो ग नंबर का जो यहाँ पे आंसर है वो आपका क्या हो जाएगा कि किसी वाहन द्वारा तय की गई दूरी मापने वाला यंत्र कौन होता है, पथ मापी। चाल मापने वाला चाल मापी, धूप घड़ी से समय मापा जाता है। ठीक, तो इसमें आपके आंसर क्या हो जाएंगे, तो इसमें आपके आंसर हो जाएंगे अ नंबर पथ मापी। ठीक है, तो पहले मैं इसका सौ नंबर बता दिया, ब नंबर बता दिया था, वो गलत था, इसका आंसर हो जाएगा अ नंबर, वो मिस्टेक से हो गया था। अगला है कि घड़ी के पेंडुलम में किस प्रकार की गति होती है, वो मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ कि घड़ी के पेंडुलम में जो गति होती है वो क्या होती है, वह आवर्त गति होती है। तो ये आपके हो जाएंगे स नंबर। अगले दिए गए, प्राचीन समय में प्रा, प्राचीन समय के समय मापन की युक्ति क्या है? क्या वह धूप घड़ी है, रेत घड़ी है, जल घड़ी है, उपरोक्त सभी? तो ये तीनों हैं प्राचीन समय में समय मापन की युक्ति। तो इसमें आपका आंसर हो जाएगा द। ठीक है, तो चलिए अगला देखते हैं। अगला दिख रहा है आपके स्क्रीन पे दिया है स्पोर्ट्स गतिविधियों के समय मापन हेतु प्रयुक्त घड़ी है। देखिए आपने कभी फिल्म में या फिर इस तरह दौड़ देखते हुए देखा होगा, तो जो समय मापता है उसके हाथ में क्या रहती है, उसके हाथ में इस तरह की एक घड़ी रहती है, यहाँ पे एक बटन जैसा रहता है और यहाँ पे इस तरह क्या रहते हैं, नंबर लिखे हुए रहते हैं, तो इससे वो मापता है। तो उसका नाम क्या है? तो इसका नाम है विराम घड़ी। तो विराम घड़ी क्या है? तो सेकंड से भी छोटे समय को माप लेता है। तो इसमें आपका आंसर क्या हो जाएगा? विराम घड़ी स। ठीक, तो यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। तो बढ़ते हैं अपने अगले सवाल पे। अगला सवाल जो दिया गया वह इस प्रकार है, रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए कि नीचे जो आपको रिक्त स्थान दिए गए हैं, खाली जगह दिए गए हैं, उसे भरना है। जैसे किसी वस्तु द्वारा एकांक समय में तय की गई दूरी क्या कहलाती है? तो एकांक समय में तय की गई दूरी क्या कहलाती है? तो यह आपका चाल कहलाती है। तो इसका आंसर हो गया चाल। अगला दिया गया है, सरल लोलक द्वारा एक दोलन पूरा करने में लगाने वाला समय लोलक का क्या कहलाता है? लोलक का क्या कहलाता है? तो लोलक का कहलाता है यह आपका आवर्त काल। तो यहाँ पे हम आंसर लिखेंगे आवर्त काल। तो ये हो गए इसके राइट आंसर। तो चलिए अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल आपका जो है वो इस प्रकार है, वो आपको दिख रहा है आपकी स्क्रीन पे, सवाल नंबर ग। पढ़िए क्या दिया गया है। दिया गया है कि सरल रेखा के अनुदिश वस्तु की नियत चाल से गति क्या कहलाती है? तो सरल रेखा के अनुदिश जब वस्तु की नियत चाल से गति होती है उसे क्या कहते हैं? सरल रेखीय गति या फिर एक समान गति कहते हैं। उसको क्या बोलते हैं? एक समान सरल रेखीय गति। तो यहाँ पर आपको लिखने हैं कि एक, एक समान नहीं, एक समान, जो कि आपको यहाँ पे नहीं दिए गए, एक, चलिए इसे दोबारा लिखते हैं, एक, एक समान सरल, सफल नहीं, यहाँ पे लिखने हैं सरल रैखीय गति। तो हो गया यही आपके एक समान सरल रेखीय गति, इसके आंसर तो यही आपको यहाँ पे लिखने थे। अगला दिया गया है कि चाल बराबर डैश बटा लिया गया समय, तो कितना बटा होता है? तय की गई दूरी। तो आपको हमें क्या लिखने हैं? लिखने हैं तय की गई दूरी।
तय की गई दूरी, ठीक है, बटा समय। तो चलिए इसे थोड़ा जूम करता हूँ, इन्हें देख लें क्या वो लिखाया गया यहाँ पे, तय की गई दूरी बटा लिया गया समय, जो कि आपको यहाँ पे लिखने थे कि तय की गई दूरी बटा लिया गया समय, ठीक है। तो चलिए उसका अगला सवाल यहाँ पे देख लिया जाए, जो कि आपका सवाल नंबर यहाँ क्या कि क्या बोल रहा है सवाल। सवाल बोला कि लोलक का आवर्तकाल मापने के लिए हमें किसकी आवश्यकता होती है। देखिए लोलक का आवर्तकाल मापने का जो फॉर्मूला होता है, मतलब कि जो टी बराबर होता है वो होता है टू पाई, कितना होता है, two pi root under L बटा जी। देखिए टू का मान तो हमको जानते हैं, पाई का मान पता है, जी का मान पता है, इसमें सिर्फ किसकी आवश्यकता पड़ रही है तो एल की। एल क्या होती है, लंबाई, लोलक की लंबाई। तो क्या लिखेंगे यहाँ पे, लोलक की लंबाई। किसकी आवश्यकता है, तो आवश्यकता जो हमें है वो हमें है लोलक की लंबाई की। तो लिखिए यहाँ पे लोलक की लंबाई, ओके। तो ये हो गए इसके आपके आंसर। तो चलिए अगले सवाल को देखते हैं, जो कि हमारा है सवाल नंबर तीन। दिया गया है मिलान कीजिए। सवाल नंबर तीन में क्या दिए गए हैं कि मिलान कीजिए। चलिए करते हैं मिलान। पहला है सीधे पुल पर रेलगाड़ी की गति पता है क्या होती है, सरल रेखीय गति। दौड़ते समय आपके हाथों की गति क्या होती है, आवर्ती गति। मेरी गो राउंड झूले की गति क्या होती है, वर्तुल गति। दूरी बटा समय बराबर क्या होता है, चाल। और दूरी बटा चाल बराबर क्या होता है, समय। आपको इसी तरह से यहाँ पे मिला लेने हैं। तो चलिए बढ़ते हैं अपने अगले सवाल पे। अगला सवाल है हमारा सवाल नंबर चार भाग ब। एक सरल लोलक बीस दोलन पूरा करने में साठ सेकंड का समय लेता है। सरल लोलक का आवर्तकाल ज्ञात कीजिए। क्या बोल रहा है सवाल वो आप समझिए। क्या बोला कि मान लीजिए कि एक लोलक है, ये यहाँ से लेके यहाँ तक क्या होती है, जाती है। ये लोलक का ये रास्ता हो गया, ठीक। तो यह एक लोलक है और लोलक जो है वो आपके इस रास्ते में गति करती है, यहाँ से लेके यहाँ तक आती है, ठीक। तो क्या बोले कि एक बार में तय की गई जो दूरी होती है वो आवर्तकाल कहलाती है। मतलब कि यहाँ से यहाँ जाने में जो समय है वह कितना आवर्त हो गया, तो ये आपका एक आवर्तकाल हो गया, ठीक। चलिए तो बोला कि बीस दोलन पूरा करता है, बीस बार आता जाता है। कितना बार आता जाता है, बीस बार आता जाता है। उसमें कितना समय लेता है, साठ सेकेंड लेता है। तो एक लोलक बीस बार आने जाने में कितना समय लेता है, साठ सेकेंड लेता है। तो बोला गया है कि सरल लोलक का जो आवर्तकाल होगा वह आवर्तकाल कितना होगा, बताइए।
कि जो सरल लोलक का जो आवर्तकाल है वह आवर्तकाल कितना है यदि वह 20 दोलन पूरा करने में 60 सेकंड का समय लेता है तो, तो कितना होगा? कुछ नहीं, आपको डायरेक्ट भाग दे देने हैं क्या, तो आपको लिखने हैं यहाँ पे कि आवर्तकाल बराबर 60 भागा 20, तो कितने आ जाएंगे? 3 सेकेंड आ जाएंगे। तो इसी तरह से आपको इन्हें बनाने हैं। तो ये हो गए आपके आंसर्स। और आप देख सकते हैं कि इस तरह से आपका पेज नंबर 59 हो जाता है यहाँ पे समाप्त। तो अगले वीडियो में पेज नंबर 60, 61, 62, 63 और आगे के सभी वीडियो को देखेंगे। तो तब तक के लिए आप चैनल को लाइक कर लें, वीडियो को चैनल को लाइक कर लें, वीडियो को शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें। ठीक है, तो मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।